दोस्तों, हाथ के पंखों की बात की जाए तो इन्हें हजारों साल पहले से बनाया और इस्तेमाल किया जाता है और इन्हें कुछ गिने चुने लोग ही बनाते हैं और बनाने में काफी अच्छी खासी मशक्कत लगती है। आज की इस वीडियो में पूरा का पूरा इसका मेकिंग प्रोसेस हम आपको दिखाने वाले हैं, तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले भाई से थोड़ी सी बात करते हैं। क्या नाम है भैया आपका?
नितिन कुमार।
तो भैया कितने टाइम से बिजने बनाते आ रहे हो?
ये हमारी दस पीढ़ी से बनता आ रहा है जी। हमारी पिछली दस पीढ़ी।
तो आपकी वाली कौन सी पीढ़ी है अभी?
मेरी ग्यारहवीं पीढ़ी है जी।
अच्छा भैया, अब ना हम आपसे चाहेंगे कि एक जो पंखा है हमें आप पूरा का पूरा बनाकर बताएं शुरुआत से लेकर अंत तक, ठीक है?
बता देंगे बता देंगे।
चलिए शुरू हो जाइए भैया। दोस्तों अब आपको थोड़ा सा समझाते भी हैं कि ये जो सामने की तरफ भाई काम कर रहे हैं वो ये कैसे चल रहा है। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर इनको एक पड़ी को यहाँ पर पत्ती को मोड़ा गया है, यहाँ पर सामने सीधे की तरफ ऐसे वन बाय वन, और इसके बाद इन पर ये पत्तियां ऐसे घुमा घुमा कर अंदर ऊपर की तरफ लाई गई हैं। और वही काम ये देखिए यहाँ पर भी चल रहा है। यहाँ पर आपको वो शेप धीरे धीरे नजर आनी शुरू हो गई होगी। इसको पंखा भी बोलते हैं हाथ वाला, और बीजना भी इसको बोलते हैं। अब इसके बाद जो है ये, ये कलर वाली पत्ती जो है, जो आपको यहाँ दिख रही है, ये वाली पत्ती यहाँ पर लग रही है, ये देखिए सामने की तरफ ये हरी वाली पत्ती भाई इसको लगा रहे हैं। ये थोड़ा भाई सुंदरता के लिए होता है ना, थोड़ा अच्छा दिखे, हाँ, तो इस वजह से ये होता है। आपको लगता होगा कि ये जो है ऐसा कहीं रंगा रगाया आता होगा, तो रंगने वाला प्रोसेस भी हम दिखा देते हैं।
ये पूरी पत्ती होती है, इसमें से ऐसे पत्ती फटती है और ये चीर, इसके बाद ये चीरी जाती है।
और इसके बाद हाँ,
इसके बाद कलर में इसको रंगा जाता है। मैं हाँ जी।
ये जो सामने है, तो ये वाला रंग आप घर पे बनाते हो?
नहीं, ये बाज़ार से आता है।
तो कौन सा होता है ये कलर?
ये रूह रंग होता है जी।
तो ऐसा कुछ लग रहा है ये जैसे होली में इस्तेमाल होता है वो वाला है या कुछ दूसरा है?
नहीं, ये होली ये होली से अलग आता है जी, पक्का रंग आता है।
तो भाई ये जो बिजना आप बना रहे हो पंखा, ये कितना टाइम लग जाता है इसको बनाने में?
इसको पंद्रह से बीस मिनट लग जाते हैं।
तो कितने बजे से शुरू है, सुबह काम शुरू कर देते हो अपना, और शाम तक कब तक करते हो?
सुबह पाँच बजे से। दोपहर तक करते हैं, एक दो बजे तक।
तो कितने पंखे बना लेते हो एक दो बजे तक में?
तीस से चालीस।
इसके बाद भैया अगर ये बेचने आप खुद ही जाते हो बाहर?
हाँ जी।
अच्छा, क्या कीमत होती है एक बेचने की वैसे?
इसकी कीमत होती है होल सेल पाँच रुपये दे देते हैं।
अच्छा, कोई मतलब इकट्ठा खरीदना चाहे, कितना इकट्ठा खरीदना पड़ेगा जो इतनी कीमत में मिलेगा उसे?
हाँ जी। चार सौ, पाँच सौ।
400-500 अगर खरीदोगे तो इतनी कीमत में मिल जाएगा। मार्केट में वैसे बहुत ज़्यादा प्राइस है इसका, और यहाँ आपको बहुत सस्ते मिलेंगे, तो आकर आप खरीद सकते हैं। भाई एक बार एड्रेस और बता दो, कोई इतना बल्क में आकर खरीदना चाहे आपसे,
एड्रेस ग्राम रहमापुर है, ये मेरठ में पड़ता है, हसनापुर के पास।
और आपसे संपर्क करना चाहे कोई पहले और तब आना चाहे तो कॉन्टैक्ट नंबर बता दो।
इक्यासी इकहत्तर उनसठ पचहत्तर तेरह।
तो भाई जो है अभी इस पर काम ऑलमोस्ट पूरा वैसे हो चुका है। उम्मीद करते हैं ये वाली वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगली बार आपसे हम मिलेंगे एक नई और मज़ेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए हेलो किसान। जय हिंद।